पाठ पंद्रह, हर जीव का मोल। एक राजा था। उन्होंने आज्ञा दी कि संसार में इस बात की खोज की जाए कि कौन से जीव जंतुओं का उपयोग नहीं है। बहुत खोजबीन करने के बाद उनके जानकारी मिली कि संसार में दो जीव, जंगली मक्खी और मकड़ी, बिल्कुल बेकार हैं। राजा ने सोचा क्यों ना जंगली मक्खियों और मकड़ियों को ख़त्म कर दिया जाए। इसी बीच राजा पर एक अन्य शक्तिशाली राजा ने आक्रमण कर दिया। युद्ध में राजा की हार हुई और जान बचाने के लिए उन्हें राजपाट छोड़कर जंगल में जाना पड़ा। शत्रु के सैनिक उनका पीछा करने लगे। काफ़ी दौड़ भाग के बाद राजा ने अपनी जान बचाई और थक कर एक पेड़ के नीचे सो गए। तभी एक जंगली मक्खी ने उनकी नाक पर डंक मारा, जिससे राजा की नींद खुल गई। उन्हें ख्याल आया कि खुले में ऐसे सोना सुरक्षित नहीं है और वे एक गुफा में जा छिपे। राजा के गुफा में जाने के बाद मकड़ियों ने गुफा के द्वार पर जाला बुन दिया। शत्रु के सैनिक उन्हें यहाँ वहाँ ढूंढते हुए गुफा के नज़दीक पहुँचे। द्वार पर घना जाला देखकर आपस में कहने लगे, अरे चलो आगे, इस गुफा में राजा आया होता तो द्वार पर बना ये जाला नष्ट ना हो जाता। गुफा में छिपा बैठा राजा ये बात सुन रहा था। शत्रु के सैनिक आगे निकल गए। इस समय राजा की समझ में यह बात आई कि संसार में कोई भी प्राणी या चीज़ बेकार नहीं। अगर जंगली मक्खी और मकड़ी ना होती तो उसकी जान ना बच पाती। भगवान की बनाई दुनिया में हर जीव का मोल है। कब कहाँ किसकी ज़रूरत पड़ जाए। संकलन, कमला जवाहरलाल शर्मा। हँसी मज़ाक। चंद्रमा पर पहला पैर रखने वाला मनुष्य कौन था? अध्यापक जी ने नाजी से पूछा। नील आर्मस्ट्रॉन्ग, नाजी ने जवाब दिया। शाबाश। और दूसरा पैर रखने वाला कौन था? अध्यापक जी ने पूछा। दूसरा पैर भी उसी ने रखा होगा, उसे वहाँ कोई लंगड़ी खेलने तो भेजा नहीं था। तेज़ी से साइकिल चला रहे नाजी ने पैदल चलते हाजी को पीछे से ज़ोर से टक्कर मार दी। हाजी ज़मीन पर गिर गए। कोहनियाँ छिल गई, पजामा फट गया। उन्हें उठाते हुए नाजी बोले, बड़े मियाँ मिठाई बंटवाएँ, आज मैं साइकिल पर हूँ, वैसे रोज़ तो मैं ट्रक चलाता हूँ। हाजी मोबाइल फ़ोन खरीदने के लिए नाजी मोबाइल सेंटर में घुसे। उन्होंने बड़ी देर में और बड़ी मुश्किल से एक मोबाइल पसंद किया और दुकानदार से पूछा, ये कितने का है? सात हज़ार का, दुकानदार ने बताया। बाप रे, हाजी बोले। फिर कुछ सोचकर उन्होंने पूछा, आपके पास इस कंपनी का आईपॉड भी है? है। वो कितने का पड़ेगा? बाप रे बाप रे बाप रे, दुकानदार ने कहा। मेरा पन्ना, लोमड़ी और शेर। एक जंगल में लोमड़ी और शेर रहते थे।
एक दिन लोमड़ी पानी पीने जा रही थी और उधर से शेर आ रहा था। जब लोमड़ी पानी पीने जा रही थी तो उसने शेर को देख डाला। लोमड़ी कांपने लगी। शेर बोला, अरे देखो, लोमड़ी कैसे कांपने लगी। देखो, मेरे से सब लोग डरते हैं। देखो, जंगल का राजा मैं ही हूँ। तो सब बोले, नहीं हो तुम इस जंगल के राजा? फिर वो सब चिल्लाने लगे। फिर वो सब शेर को मारने लगे, तुम नहीं हो इस जंगल के राजा। प्यासी मछली। एक मछली थी, जहाँ वह रहती थी उस जगह का पानी सूख गया था। वह पानी की तलाश में वहाँ से चली तो चली तो उससे आगे ऊँट मिला। ऊँट बोला, मछली मछली, तुम कहाँ जा रही हो? मछली बोली, मैं पानी की तलाश में जा रही हूँ। ऊँट बोला, अगर तुम ऐसे पैदल पैदल जाओगी तो रास्ते में पानी के बिना तड़प कर मर जाओगी। मछली बोली, थोड़ी देर में मैं वैसे भी मर जाऊँगी, इससे बढ़िया यह है कि मैं पानी ढूंढ लूँ, क्या पता बच जाऊँ। थोड़ी देर चलने पर मछली थक गई और तड़पने लगी। उसे एक पेड़ दिखाई दिया। वह उस पेड़ के नीचे थक कर गिर गई। उस पेड़ पर एक चिड़िया रहती थी। वह मछली को देखकर समझ गई कि यह पानी के बिना तड़प रही है। चिड़िया ने अपने घोंसले से दीपक निकाला और उसमें रखा पानी मछली को पिलाया। तब जाकर मछली की जान में जान आई और वह पानी की तलाश में निकल गई।